नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक स्वागत करता हूं। तो फाइनली पंजाब डिपार्टमेंट की तरफ से जो teacher transfer का लिंक है वो एक्टिव कर दिया गया है। तो इसके लिए आपको epunjab स्कूल लॉगिन में जाके स्टाफ प्रोफाइल जब पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको अब लिंक जो है वो एक्टिव हुआ मिल जाएगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने ये जो ट्रांसफ़र के लिए जब अप्लाई करना है तो आपको कौन कौन सी जो इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आपके पास होनी चाहिए, आपने कैसे अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारी जो जानकारी है आज के इस वीडियो में प्रोवाइड करूंगा। तो वो चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। अगर उसमें किसी में भी आपकी कोई मिस्टेक होती है तो आप not eligible हो सकते हैं या आपका जो डाटा है वो मिसमैच हो सकता है। इसलिए आपने बड़े ही ध्यान से अपनी जो डिटेल्स है वो फिल करनी है। अगर कोई कैटेगरी है या फिर आपकी जो सर्विस डिटेल्स है या फिर आपके जो रिज़ल्ट है वो बड़े ध्यान से आपने फिल करने हैं। तो कहाँ से और कैसे चीज़ें आप फिल करेंगे या कौन कौन सी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए वो सारा मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो बिना देरी के साथ वीडियो को मैं शुरू करता हूँ। तो चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे नेक्स्ट जो भी अपडेट्स आएंगी वो आपको मिलती रहेंगी। तो जैसे कि आप सब जानते हैं, लॉगिन करने के बाद आपको स्टाफ लॉगिन करना है। तो स्टाफ लॉगिन करने के बाद आपको अपना जब डैशबोर्ड मिल जाएगा तो आपको यहाँ पर एक लिंक मिलेगा अप्लाई का, तो आपने अप्लाई पर क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे अप्लाई फॉर ट्रांसफ़र का जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा, जो कि एक्टिव कर दिया गया है। तो जब आप उसको क्लिक करेंगे तो आपके पास ये चीज़ें ऑप्शन मिलेंगी, जनरल डिटेल, रिजल्ट्स मिलेगा, सर्विस रिकॉर्ड, तीन चीज़ें मिलेंगी। और ये सारी चीज़ें करने के बाद आपने अप्रूव डाटा करना है। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर मेन जो चीज़ है वो जनरल डिटेल फिल करनी है, तो वो बड़े ध्यान से फिल करनी है। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपको बता दूँ कि यहाँ पर आपकी ये जो प्रेजेंट डिटेल है ये आपकी सही होनी चाहिए। इसमें ये चीज़ें जो हैं वो school category, ID, name, father name, इस यहाँ तक तो आपको जो डिटेल्स है वो सही होती है। उसके बाद आपका जो डेजिग्नेशन है, सब्जेक्ट है, डेट ऑफ फर्स्ट ज्वाइनिंग है, date of present school joining है, ये जो चीज़ें हैं, ये दो चीज़ें हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपकी सही होनी चाहिए। अगर ये आपकी चीज़ें सही नहीं होती तो आपका जो डाटा है वो मिसमैच हो सकता है। तो ठीक है, ये चीज़ें आपने ज़रूर ध्यान में रखनी है। अगर ठीक नहीं है तो आप इसको अपना प्रोफाइल में जाके ज़रूर अपडेट कर लीजिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं जनरल डिटेल आपने कैसे फिल करनी है। तो सबसे पहला जो पॉइंट है स्पेशल कैटेगरी टीचर। तो अगर आप स्पेशल कैटेगरी टीचर में आते हैं तो यहाँ पे येस करेंगे और यहाँ पे जो हैश का निशान दिया गया है तो आपको सबसे नीचे जो ऑप्शन है वो मिल जाएंगी, स्पेशल कैटेगरी में कौन से टीचर्स आते हैं। उसके बाद डिफरेंटली एबल्ड पर्सन है, अगर आप हैं तो येस करेंगे, अदरवाइज़ नो रहने देंगे। एनी डिजीज़ है येस करेंगे, अदरवाइज़ नो रह, रहने देंगे। अगर डिफरेंटली एबल्ड और मेंटली चैलेंज चिल्ड्रन है आपके तो येस करेंगे, अदरवाइज़ आप नो पर ही रहने देंगे। अगर आप हस्बैंड वाइफ दोनों स्टेट सेंटर या गवर्नमेंट में जो वर्किंग है तो येस करेंगे, अदरवाइज़ नो रहने देंगे। इसके अलावा अगर आपका कोई चिल्ड्रन जो है वो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ता है तो येस करेंगे, अदरवाइज़ नो रहने देंगे। अब मेन बात आती है कि यहाँ पर जो यहाँ पर आपने अपना जो सीनियरिटी नंबर है वो फिल करना है। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं है, यहाँ पर ये ऑप्शन लिखा हुआ है, अगर नहीं है तो इसको छोड़ सकते हैं।
उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जो है वो एसीआर की है। तो आपके जो एसीआर के नंबर है वो यहाँ पे अपलोड होंगे, यहाँ पर आपने अपलोड करने हैं, यानी कि फिल करने हैं हंड्रेड में से आपके जितने भी सेवेंटी होंगे या एटी होंगे या फिर नाइन्टी होंगे, जितने भी आपके नंबर आए हैं वो आपने यहाँ पे फिल करने हैं। 2022 और 23 की जो एसीआर है उसके अकॉर्डिंग आपने यहाँ पे फिल करने हैं, इस बात का आपने ध्यान रखना है। उसके बाद बात आती है आपके प्रोबेशन पीरियड की। आपका अगर प्रोबेशन पीरियड क्लियर है तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, येस नो की। अगर क्लियर है तो येस करेंगे, अदरवाइज नो कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन मिलेंगे आपको। उसके बाद date of first joining in department, जब आपकी अपॉइंटमेंट हुई थी वो डेट आपने यहाँ पे फिल करनी है। उसके बाद date of joining in present school, अब आप जहाँ पे वर्किंग कर रहे हैं उस स्कूल की जो प्रेजेंट डिटेल है, जहाँ पर जब आपने ज्वाइन किया था वो डिटेल आप डेट यहाँ पे आप फिल करेंगे। उसके बाद आपने यहाँ पर लीव्स की डिटेल फिल करनी है। यहाँ पर ध्यान रखना है आपने कि विदाउट मैटरनिटी और सी लीव, इन दोनों को छोड़कर आपकी जो भी लीव्स होंगी पिछले सेशन के दौरान यानी कि पिछले कैलेंडर में, तो वो आपने यहाँ पे फिल करनी है। उसके बाद अगर कोई already transferred on complaint basis अगर कोई है तो येस करेंगे, अदरवाइज आप यहाँ पे नो ही रहने देंगे। तो उसके बाद आपका जो भी जेंडर है, मेल है फीमेल है, वो सिलेक्ट करेंगे। मैरिटल स्टेटस जो भी होगा आपका, मैरिड है अनमेरिड है, जो भी होगा यहाँ से लिस्ट से आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद स्टाफ रिक्रूटमेंट टाइप आपकी कौन सी है, तो यहाँ पर आपको एक लिस्ट मिलेगी। तो उस लिस्ट के अकॉर्डिंग अगर आप आते हैं सैंतीस सौ चार आते हैं या आठ सौ बानवे आते हैं या कुछ और है जो जो लिस्ट में है वो अगर उसमें है आप तो वो सिलेक्ट करेंगे, अदरवाइज आप यहाँ पे नन ऑफ these कर देंगे। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपने उसको सबमिट कर देना है, तो आपका जो डाटा है वो फाइनली सेव हो जाएगा। ठीक है जी, तो ये आपकी होगी जनरल प्रोफाइल। अब उसके बाद हम बात करते हैं आपकी जो सेकंड ऑप्शन आएगी रिजल्ट्स की। अब हम रिजल्ट्स कैसे फिल करेंगे, कौन-कौन से करने हैं, तो हमें यहाँ पर जो रिजल्ट्स होते हैं वो फाइव ईयर के सिलेक्ट करने होते हैं, इस, आ, आ, उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो फुल करना होती है। यहाँ पर आप सेशन सेलेक्ट सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको 2018-19 से लेकर 2022 तक सभी सेशन के जो रिजल्ट है वो अपलोड करने हैं। इस रिजल्ट अवेलेबल यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगी, येस नो की। अगर अवेलेबल है येस करेंगे। उसके बाद आपके टोटल नंबर कितने हैं वो यहाँ पे फिल करेंगे, उसमें आपके कितने मार्क्स आए हैं एसीआर में वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। जो भी आपका रिजल्ट सेक्शन होगा, एसीआर में दो ऑप्शंस होती हैं, एक रिजल्ट वाली एक दूसरी वाली होती है। जो रिजल्ट सेक्शन वाली होगी वो डिटेल आपने यहाँ पे फिल करनी है, इस बात का आपने ध्यान रखना है। उसके बाद जब आप सारी चीज़ें कर लेंगे तो जैसे यहाँ पर 2018-19 से लेकर 2022-23 तक आपको यहाँ पे जो एसीआर की डिटेल है वो फिल करनी है, यानी कि रिजल्ट फिल करना है। तो जैसे मैंने यहाँ पे यस यस किया है, यहाँ पर टोटल मार्क्स आपके मान लीजिए 200 है। उसके बाद आपने जितने भी आपके मार्क्स आए वो यहाँ पे आपने फिल करने हैं। अगर मान लीजिए कोई गलती हो जाती है, कोई मिस्टेक हो जाती है, तो यहाँ पर आपको डिलीट की ऑप्शन मिलेगी, ऐसे क्रॉस का निशान होगा, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपकी ये जो एसीआर है वो डिलीट हो जाएगी। आप दोबारा से यहाँ से सेशन सेलेक्ट करके उसको अपडेट कर सकते हैं अगर बाई चांस कोई मिस्टेक हो जाती है तो।
ठीक है जी। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट जो हमने फिल करना है अपनी सर्विस डिटेल की। तो हमारा ये सेक्शन कंप्लीट हो चुका है, ये सेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब अब बात आती है सर्विस रिकॉर्ड्स की, तो इसमें आपने बिल्कुल भी कोई मिस्टेक नहीं करनी है, नहीं तो आपका जो डाटा है वो मिसमैच हो जाएगा, सर्विस गैप नहीं होना चाहिए आपका। ठीक है जी, वो आप आपने कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो वेबसाइट जो है वो स्लो चल रही थी, काफ़ी स्लो चल रही थी, तो मैं लाइव नहीं दिखा पाया आपको, बट मैंने वहाँ से स्क्रीनशॉट ले लिया, इसलिए आपको इस पीडीएफ से मैं दिखा रहा हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए होगी तो मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा आपको, से आपको काफ़ी हेल्प जो है वो हो जाएगी। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, अब सर्विस डिटेल जो होगी वहाँ पर आपको school, office, national service, gap in service, ये सारी चीज़ें ऑप्शन मिलेंगी। तो वैसे तो हमने जो ऑप्शन सेलेक्ट करनी है स्कूल की ऑप्शन सेलेक्ट करनी है, इस बात का आपने ध्यान रखना है, और कोई भी ऑप्शन हमने सेलेक्ट नहीं करनी है। तो हमने यहाँ पर स्कूल की जो ऑप्शन है वो सिलेक्ट कर लेनी है। सिलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है। यहाँ से लिस्ट निकलेगी, अपना जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा, जलंधर है, कपूरथला है, गुरदासपुर, अमृतसर, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन है, यहाँ पर आपको लिस्ट मिलेगी primary, middle, high, senior secondary, जो भी आपका स्कूल है वो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एक लिस्ट मिलेगी जहाँ पर सभी स्कूल्स के नाम होंगे। तो जिस स्कूल में आपने पहले सर्विस की है उसकी डिटेल फिल करेंगे, वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फ्रॉम डेट, तो जब भी जो भी आपकी ज्वाइनिंग डेट है वो फिल करनी है, और किस डेट तक आपने उस स्कूल में जॉब की है वो फिल करेंगे। तो अगर आपने काफ़ी सारी जो ट्रांसफ़र्स है वो करवाई हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ से पहली जो डिटेल है वो फिल करेंगे, उसके बाद ऐड स्कूल करेंगे, आपका फर्स्ट स्कूल जो है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद आप ट्रांसफ़र करवा के सेकंड स्कूल में जब गए थे वो भी सेम प्रोसीजर, ऐसे ही हम यहाँ पे सारी चीज़ें ऐड करेंगे और उसके बाद ऐड स्कूल पे करेंगे, हमारे सेकंड स्कूल की ऑप्शन भी यहाँ पे आ जाएगी। अगर मान लीजिए आपने तीसरे स्कूल में भी ट्रांसफ़र करवाई है तो यहाँ पर तीसरे स्कूल की करके यहाँ पे फिर ऐड करेंगे, यहाँ पर आपको तीन स्कूल मिल जाएंगे। बाई चांस अगर आपसे कोई गलती हो जाती है, बाई चांस कोई मिस्टेक हो जाती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रॉस दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो डाटा है वो गलत जो गलत था उसको आप डिलीट कर सकते हैं और दोबारा से उसको एंटर कर सकते हैं, री एंटर कर सकते हैं। और अगर मान लीजिए आपकी फर्स्ट ज्वाइनिंग है, आप एक ही स्कूल में है, तो आपने सिर्फ यही चीज़ें डिटेल फिल करनी है। तो एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है, जहाँ पे आप करंटली वर्किंग कर रहे हैं तो वो स्कूल अगर आप फिल करेंगे, चाहे वो लास्ट है चाहे आपका फर्स्ट है, तो यहाँ पर टू डेट लिखा है। तो या आपने जो भी डेट है, जैसे मान लीजिए आप आज मैं 18 मार्च को ये जो फॉर्म है वो फिल कर रहा हूँ, तो आपने यहाँ पे 18 मार्च जो है वो फिल कर देनी है। अगर आप 19 मार्च को करेंगे तो यहाँ पे आपने 19 मार्च कर देनी है। तो इस बात का आपने ध्यान रखना है कि जो भी करंट या टिल डेट जो भी है वो आपने यहाँ पे फिल कर देनी है और ऐड स्कूल चॉइस पर कर, कर देना है। सिर्फ आपने यहाँ पे इतना कसा काम करना है। नीचे आपको सेव सबमिट की ऑप्शन मिलेगी, तो इस तरह से आपको एक मैसेज मिल जाएगा सेव सक्सेसफुली, तो आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो भी आपकी सेव हो जाएगी। अब नेक्स्ट काम क्या करना है हमने, हमारी ये डिटेल ओके है, रिजल्ट ओके है, सर्विस रिकॉर्ड ओके है, तो उसके बाद फाइनल जो स्टेप होगा हमारा अप्रूव डाटा। तो हमने इस बटन पे क्लिक कर देना है। जब भी हमारा डाटा अप्रूव हो जाएगा तो हमारी जो एप्लीकेशन है वो डीडीओ के पास जाएगी और आपको यहाँ पे जब वेरिफिकेशन हो जाएगी तो आपको यहाँ पर एक मैसेज आ जाएगा एप्लीकेशन वेरीफाइड। अदरवाइज़ यहाँ पे लिखा होगा एप्लीकेशन पेंडिंग फॉर वेरीफाइड। ठीक है जी, इस बात का आपने ध्यान रखना है। ये सारी चीज़ें आपने करनी है जब आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो अप्लाई करेंगे, यानी कि ट्रांसफ़र के लिए जब आप अप्लाई करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपने करनी है, ये सब चीज़ों का आपने ध्यान रखना है। और जब आपकी आ, सारी चीज़ें हो जाएंगी, जब स्टेशन चॉइस आएगी तो वो कैसे स्टेशन चॉइस करेंगे वो भी मैं आपको सारी डिटेल बताऊंगा। तो अगर आपने ट्रांसफ़र करवानी है चाहे नहीं करवानी है, बट आप ये जो डिटेल है वो ज़रूर फिल कीजिएगा, क्योंकि एक बार ही फिल होगी। उसके बाद आप ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, स्टेशन चॉइस कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते हैं। तो इस बात का आपने बिल्कुल ध्यान रखना है। तो ये सारा प्रोसेस है जिससे कि आप अपनी जो ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर भी अगर आपकी कोई क्यूरी है या कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, पूछ सकते हैं। तो ये सारा प्रोसेस है। तो आज की वीडियो में ये सारा प्रोसेस है कैसे आप अप्लाई करेंगे। जल्दी मिलूंगा अब आपके साथ नेक्स्ट नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल में नहीं तो प्लीज़ चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर देना।